अजीज़ तुलबा तलबात, एक बार फिर से इस्तकबाल है आपका जेड के Digital School में। आज हम देखेंगे जमात चौथी मजमून माहौलियात हिस्सा दुवम सबक नंबर चार shivaji maharaj ka bachpan। उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। शिवाजी महाराज का जन्म। आप जो किला देख रहे हैं यहाँ पर शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। ये ज़माना बड़ा इंतशार का था। शुमाल की जानिब मुग़ल बादशाह शाहजहां ने दक्कन को फतह करने के लिए एक बहुत बड़ी फ़ौज रवाना की थी। पूना शाहजी राजे की जागीर में था। बीजापुर के आदिल शाह ने इसे तबाह बर्बाद कर डाला था। शाहजी के लिए बहुत बड़ी परेशानी का ज़माना था। आगे कुआं पीछे खाई, भाग दौड़ शाहजी राजे की ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गई थी। इसी ज़माने में ही उनकी बीवी जीजाबाई हामिला थी। इस अफरा तफरी और भागदौड़ में शाहजी राजे परेशान थे कि जीजाबाई को कहाँ रखे। अचानक उन्हें शिवनेरी किला याद आ गया। उन्होंने फैसला किया कि जीजाबाई को शिवनेरी के किले में रखा जाए। शिवनेरी का किला ज़िला पूना में जुन्नर के करीब वाक़ था। ये किला बहुत मजबूत था प्यारे बच्चों। इसके चारों तरफ ऊंची फसील यानी ऊंची ऊंची दीवारें और मजबूत दरवाजे थे। विजयराज यहाँ के किलेदार थे। इनकी भोसले खानदान से रिश्तेदारी थी। विजय राजे ने जीजाबाई की हिफाजत की जिम्मेदारी को कबूल किया। शाहजी राजे ने जीजाबाई को शिवनेरी के किले में पहुंचा दिया और खुद मुगलों से जंग करने के लिए रवाना हो गए। 19 फरवरी 1630 को वो सुनहरा दिन तुलू हुआ और शिवनेरी के नक्कार खाने में शहनाई और नौबत बज रही थी। अब देखते हैं shivaji maharaj ka bachpan कैसे गुजरा। शिवाजी महाराज की उम्र के इब्तिदाई छः साल बड़ी परेशानी में गुजरे, मगर इस परेशानी में भी उनकी माँ जीजाबाई ने उन्हें उम्दा तालीम दी। हर शाम वो अपने पास बुलाती और इनको अच्छे अच्छे किस्से सुनाया करती थी, अच्छे अच्छे कहानियाँ सुनाया करती थी। कभी ज्ञानेश्वर, नामदेव और एकनाथ के अभंग सुनाती। शिवाजी महाराज को बहादुर लोगों की बड़ी कहानियाँ बहुत पसंद थी। उन्हें एहसास होता था कि बड़े होने पर उन लोगों की तरह बहादुर के कारनामे अंजाम देने चाहिए। अजीज़ तुलबा तालिबात, आपके सामने जो तस्वीर है ये है शाहजी की, शिवाजी महाराज के वालिद। गरीब मावले लड़के शिवाजी महाराज के साथ खेलने आते थे। शिवाजी महाराज कभी कभार उनकी झोपड़ियों में पहुंच जाते। गरीबों की जवार की रोटी और प्याज मज़े ले लेकर खाते, इनके साथ दिलचस्प खेल खेलते। ये मावले बच्चे गोया जंगल के परिंदे थे। वो तोता, कोयल और शेर की हूबहू आवाज़ निकालते थे।
मिट्टी के हाथी, घोड़े और किले बनाना उनका मशगला था। आँख मचोली खेलना, गेंद खेलना, लट्टू घुमाना उनके रोजाना के काम थे। shivaji maharaj इन बच्चों के साथ उन तमाम खेलों में हिस्सा लेते थे। मावले लड़कों को shivaji maharaj बहुत पसंद करते थे। आप देख रहे हैं यहाँ पर इनके अतराफ में ये मावले लड़के बैठे हुए हैं और shivaji maharaj दरमियान में बैठे हैं। अब देखेंगे शाहजी राजे मुगलों के दरबार में। शाहजी राजे निज़ाम शाही सल्तनत में ज़रूर लौट आए, लेकिन यहाँ उन्हें इत्मीनान नसीब नहीं हुआ, क्योंकि निज़ाम शाह खुद बहकावे में आने वाले और उजलत पसंद शख्स थे। इनकी इस कमज़ोरी से दरबार में साजिशें और बुग़्ज़ व अदावत उरूज पर थी। निज़ाम शाह के उकसाने पर लखोजी राव जाधव को भरे दरबार में हलाक कर दिया गया था। इस वाक़े से दिल बर्दाश्ता होकर shivaji maharaj ने निज़ाम शाही को छोड़ दिया और मुगलों की खिदमत में हाजिर हो गए। मुग़ल बादशाह शाहजहां ने उन्हें सरदारी अता की। इस दरमियान वज़ीर फ़तेह खान ने मुगलों से पोशीदा तौर पर समझौता करके निज़ाम शाह को ख़त्म कर दिया। निज़ाम शाही में अब इंतशार पैदा हो गया। ये बात वाज़ेह हो गई कि फ़तेह खान धोखे से निज़ाम शाही सल्तनत मुगलों के हवाले करने वाले हैं। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती। शाहजी राजे को जागीरें अता की गई थी और जिन पर उनका कब्ज़ा था मुगलों ने बराह रास्त फ़तेह खान को दे दी। इस बात पर बरहम होकर शाहजी राजे ने मुगलों की हिमायत छोड़ दी और अपनी ताकत के बलबूते पर मुगलों को सबक सिखाने का फैसला कर लिया था। आइए प्यारे बच्चों, अब चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस करते हैं।